हमें दिया गया है अगर दो संख्याओं का गुणनफल माइनस सोलह है तो उनके वर्गों का न्यूनतम संभव योग क्या है? तो मान लेते हैं वो दो संख्याएं x तथा y हैं तथा संख्याओं के वर्गों के योग को हम s से परिभाषित करते हैं, इसलिए s होगा x की घात दो प्लस y की घात दो। चूंकि यहां हम s को मिनिमाइज अर्थात इसका न्यूनतमीकरण करना चाह रहे हैं, चूंकि s दो चरों x तथा y का एक फलन है और हमें एक चर के किसी भी फलन का न्यूनतमीकरण अर्थात मिनिमाइज करना आता है, इसलिए क्यों ना हम s को पहले एक चर के रूप में बदल लेते हैं। यह करने के लिए हमें एक जानकारी और दी है। यहाँ दिया है कि संख्याओं का गुणनफल माइनस सोलह है, अतः x गुणे y बराबर माइनस सोलह है, ये माइनस सोलह के बराबर है, इसलिए y का जो मान है वो माइनस सोलह बटे x के बराबर होगा। यदि हम y का मान s बराबर x की घात दो प्लस y की घात दो में रखें तो हमें s एक x के फलन के रूप में मिलता है, अर्थात s x, चूंकि s x का फलन हो जाएगा तो इसे हम s x लिख सकते हैं। तो s x बराबर x की घात दो प्लस माइनस सोलह बटे x की घात दो, अतः s x बराबर होगा x की घात दो प्लस दो सौ छप्पन गुणे x की घात माइनस दो के। अब जो ये हमारे संख्याओं के वर्गों का योग था, जो कि x y का फलन था, या सिर्फ x का फलन बन गया है। अब इसका हम न्यूनतमीकरण अर्थात इसे मिनिमाइज कर सकते हैं। तो इसको मिनिमाइज करने के लिए हमें क्रांतिक बिंदुओं अर्थात क्रिटिकल पॉइंट्स को ज्ञात करना पड़ेगा। तो क्रांतिक बिंदु वह बिंदु होते हैं जिन पर फलन का प्रथम अवकलज या तो जीरो होता है या फिर अपरिभाषित होता है। तो चलो क्यों ना हम sx का प्रथम अवकलज ज्ञात करते हैं। तो यदि हम s का अवकलन x के सापेक्ष करें तो हमें मिलता है s डैश x बराबर x की घात दो का अवकलन x के सापेक्ष दो x प्लस दो सौ छप्पन गुणे x की घात माइनस दो का अवकलन x के सापेक्ष माइनस दो गुणे x की घात माइनस तीन। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि s के प्रथम अवकलज में x की घात माइनस तीन होने की वजह से यह x बराबर जीरो पर परिभाषित नहीं है, इसलिए x बराबर जीरो एक क्रांतिक बिंदु होगा। परंतु x बराबर जीरो हमारा उत्तर नहीं हो सकता क्योंकि संख्याओं का गुणनफल माइनस सोलह दिया है। यदि x बराबर जीरो एक संख्या हुई तो गुणनफल जीरो आ जाएगा, जो कि सही नहीं है। इसलिए क्रांतिक बिंदुओं को ज्ञात करने के लिए हम प्रथम अवकलज को जीरो के बराबर लिखते हैं। तो यहां से हमें मिलेगा दो को यदि हम कोष्ठक के बाहर रखें तो ये मिलेगा x माइनस दो सौ छप्पन गुणे x की घात माइनस तीन बराबर जीरो। तो इसको सरल करने पे हमें मिलेगा x बराबर दो सौ छप्पन गुणे x की घात माइनस तीन। यदि हम दोनों पक्षों में x की घात तीन से गुणा करें, बाएं हाथ पे मिलता है x की घात चार बराबर दो सौ छप्पन अब दोनों पक्षों में यदि हम वर्गमूल लें तो चूंकि दो सौ छप्पन का वर्गमूल 16 है तो यहाँ मिलेगा x की घात दो बराबर सोलह। तो हमें x का मान मिलता है प्लस माइनस चार। अतः यहाँ पर प्लस माइनस चार हमारे पास दो क्रांतिक बिंदु हैं। यहाँ पर हम सिर्फ x बराबर चार पर फोकस करेंगे, क्योंकि यदि हम x बराबर चार लें तो उससे हमें y का कुछ मान मिलेगा, आगे देखेंगे, तथा यदि हम x बराबर माइनस चार लें तो उससे भी हमें y का कुछ मान मिलेगा, परंतु दोनों ही युग्म समान होंगे, अर्थात x बराबर चार लेने पर जो y मिलता है यह एक युग्म तथा x बराबर माइनस चार लेने पर जो y का मान मिलेगा वह दूसरा युग्म होगा और दोनों ही युग्म समान हमें मिलेंगे। इसलिए सिर्फ यहाँ पर हम x बराबर चार पर ध्यान देते हैं। अब हम द्वितीय अवकलज परीक्षण अर्थात सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से ज्ञात करेंगे कि x बराबर चार पर फलन का मान न्यूनतम है या नहीं। यदि हम s डैश x का अवकलन x के सापेक्ष पुनः करें तो हमें s डबल डैश x मिलता है। तो s डबल डैश x अर्थात s का द्वितीय अवकलज वह मिलता है हमें दो प्लस दो सौ छप्पन गुणे माइनस दो गुणे माइनस तीन गुणे x की घात माइनस चार। अब हम x बराबर चार पर देखते हैं कि हम ऊर्ध्वगामी परिस्थिति में हैं अर्थात कॉन्केव अपवर्ड पोजीशन में है, या फिर अवगामी परिस्थिति में अर्थात कॉन्केव डाउनवर्ड पोजीशन में है। तो यह जानने के लिए हम s डबल डैश x को यदि देखें तो इसमें x की घात माइनस चार है अर्थात x की घात एक सम संख्या है, तो हम x का मान चाहे धनात्मक रखें या ऋणात्मक, हमें s डबल डैश x हमेशा धनात्मक मिलेगा अर्थात ग्रेटर देन जीरो मिलेगा। इससे हमें पता चलता है कि s डैश x एक वर्धमान फलन है अर्थात x के सापेक्ष s डैश x एक इंक्रीजिंग फंक्शन है। अतः sx का जो हमें ग्राफ मिलेगा वह एक ऊर्ध्वगामी अर्थात कॉन्केव अपवर्ड ग्राफ मिलेगा। तो इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं, यदि इस ग्राफ के किसी बिंदु पर हम स्पर्श रेखा खींचें तो इस स्पर्श रेखा की प्रवणता इस समय ऋणात्मक है, दूसरे बिंदु पर थोड़ा कम ऋणात्मक है, तीसरे बिंदु पर उससे कम ऋणात्मक है, और इस क्रांतिक बिंदु पर जो स्पर्श रेखा की प्रवणता है वह जीरो के बराबर है और उसके बाद स्पर्श रेखा की प्रवणता धनात्मक हो जाती है। यदि आपके पास एक बिंदु है जिस पर फलन का प्रथम अवकलज शून्य है अर्थात उस पर स्पर्श रेखा की प्रवणता जीरो हो रही है तथा फलन ऊर्ध्वगामी अर्थात कॉन्केव अपवर्ड है, तो वह बिंदु फलन को मिनिमाइज करेगा। तो इससे हमें क्लियर है कि x बराबर चार s को मिनिमाइज करता है। अतः x बराबर चार पॉइंट ऑफ मिनिमा है अर्थात निम्निष्ठ बिंदु है। तो x बराबर चार पॉइंट ऑफ मिनिमा है।
X बराबर चार पर y का मान क्या होगा? तो x बराबर चार पर चूंकि y बराबर है माइनस सोलह बटे x, इसलिए y का मान होगा माइनस सोलह बटे चार, जो कि माइनस चार के बराबर है। चूंकि यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जब हमने x बराबर चार लिया है तो हमें y माइनस चार के बराबर मिला है, तो ये संख्याओं का एक युग्म है, तथा यदि हमने x का मान माइनस चार लिया होता तो हमें y का मान मिलता प्लस चार। तो यहाँ पर ध्यान से देखें तो संख्याओं का युग्म हमें समान ही मिल रहा है, अर्थात यदि हम x बराबर चार वाला केस लेते हैं तो उस स्थिति में भी हमें जो संख्याएं मिल रही हैं वह चार तथा माइनस चार मिल रही हैं, तथा यदि हम x का मान यदि माइनस चार लिए होते, उस क्रांतिक बिंदु पर हमने विचार किया होता, तो हमें जो संख्याओं का युग्म मिलता वह माइनस चार तथा चार मिलता। तो संख्याओं का युग्म समान है, तो मैं कहूंगा कि x बराबर माइनस चार पर आप विचार करें। इसलिए संख्याओं के वर्गों का न्यूनतम योग, जिसे हम S मिनिमम से लिखते हैं, वह बराबर होगा चार की घात दो प्लस माइनस चार की घात दो, जो जोड़ने पर बत्तीस के बराबर आता है। मैं जानता हूं कि आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि अरे मैंने यह काम तो कैलकुलस के बिना ही कर लिया होता, क्योंकि मैंने उन संख्याओं को आजमाया होता जिनका गुणनफल माइनस सोलह है, तो शायद मैंने माइनस आठ तथा दो को आजमाया होता, या फिर माइनस दो और आठ को आजमाया होता, हो सकता है चार तथा माइनस चार को भी आजमाया होता, और बिना ज्यादा समय लिए हुए मैंने यह देख लिया होता कि इनमें से कौन से युग्म पर जो s का मान है वो न्यूनतम है। तो यह जान लिया होता कि चार तथा माइनस चार पर मान न्यूनतम है, इसमें ज्यादा समय नहीं लगता। हो सकता था आप इस प्रश्न को हल कर पाते, लेकिन फिर भी आपको यह महसूस नहीं होता कि आपने चार दशमलव जीरो एक या चार दशमलव जीरो जीरो एक को आजमा के नहीं देखा है। वास्तव में आप सभी संभावित मानों को यहाँ आजमा नहीं सकते थे। याद रखें कि हमने प्रश्न में यह नहीं कहा था कि संख्याएं पूर्णांक हों, बस यहाँ पर हमारा उत्तर जो है वो पूर्णांक आ रहा है। आप कल्पना कर सकते हैं कि हमारे प्रश्न में संख्याओं का गुणनफल माइनस सोलह ना होकर यदि माइनस सत्रह होता, या फिर माइनस सोलह दशमलव पाँच होता, या फिर माइनस पाई स्क्वायर होता, तब आप एक्स वाई के सारे संभावित मानों को आजमा ना पाते और आपको यही करना पड़ता जो हमने इस वीडियो में किया है।